Hello and welcome dear students. Okay so आज के लेक्चर में हम एक ऐसा फॉर्मेट करने जा रहे हैं, एक ऐसे फॉर्मेट के क्वेश्चंस करने जा रहे हैं जो प्रीवियस टेन इयर्स में कंटिन्यूसली इस फॉर्मेट का एक एक क्वेश्चन आ रहा है। Okay so today's lecture is very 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 important for all of you. Okay so ये जो फॉर्मेट है जो आज के लेक्चर में हम करने जा रहे हैं वो मैंने प्रीवियस पांच जो थियरी लेक्चर्स करवाए, बराबर, उसमें मैंने ये फॉर्मेट को इंक्लूड नहीं किया, बराबर। एकदम ये यूनिक सा फॉर्मेट है। इस फॉर्मेट को समझने के लिए हम दो बेसिक क्वेश्चन से हम स्टार्ट करेंगे आज का लेक्चर। ओके सो आपको पर्टिकुलरली कोई एग्जांपल में क्या दिखेगा, कोई क्वेश्चन में आपको क्या दिखेगा, तो सबसे पहले आपको पोलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल, जिसमें आपको कोई ना कोई एल्जेब्रिक पोलिनोमियल गिवन होगा, ऊपर और नीचे दोनों जगह पे आपको कोई ना कोई एल्जेब्रिक पोलिनोमियल गिवन होगा। ओके, अब उसमें देखने वाली बात यह है कि न्यूमरेटर में आपको कोई सिंपल सा टर्म गिवन होगा, न्यूमरेटर में आपको कोई सिंपल सा टर्म गिवन होगा और नीचे डिनोमिनेटर में आपको कोई कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म गिवन होगा। देखो यहाँ पे x सिंपल है, यहाँ पे x is to seven simple है, लेकिन नीचे आपको एक ब्रैकेट गिवन होगा। ये इंपॉर्टेंट है, क्या आपको एक ब्रैकेट दिखना चाहिए और उस ब्रैकेट की कोई ना कोई इंटीजर या तो कोई ना कोई फ्रैक्शन पावर दिखनी चाहिए। आपको यहाँ पे ब्रैकेट दिख रहा है, हाँ, उसकी फ्रैक्शनल पावर है, यस, ओके। और यहाँ पे भी आपको एक ब्रैकेट गिवन है और उसकी आपको कोई एक इंटीजर पावर गिवन है, मतलब कि नीचे क्या होना चाहिए, नीचे कोई एक ब्रैकेट होना चाहिए जिसकी कोई ना कोई इंटीजर या तो फ्रैक्शन पावर होगी। और ऊपर क्या होने वाला है, तो ऊपर कंपलसरी आपको कोई सिंपल सा टर्म गिवन होगा, सिंपल सा कोई आपको एक एल्जेब्रिक पोलिनोमियल गिवन होगा, बराबर। ओके, तो इस तरीके को, इस तरीके के फॉर्मेट को सॉल्व करने की एकदम मस्त मेथड है। ओके, और ये मेथड का एक क्वेश्चन पिछले टेन टू ट्वेल्व ईयर्स में एवरी ईयर कंपलसरी एक क्वेश्चन आया ही है। Okay, so this is the most important lecture for all of you. Okay, so इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व सॉल्व कैसे करते हैं, तो सबसे पहला स्टेप है जो आप इस फॉर्मेट के हर एक क्वेश्चन में यूज़ करने वाले हो, तो सबसे पहला स्टेप ये है कि जो भी आपका कोई कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म है, मतलब कि डिनोमिनेटर में आपको क्या मिलने वाला है, कोई कॉम्प्लिकेटेड टर्म, तो उसमें से x की जो भी कुछ बड़ी पावर है उसको कॉमन निकालो। मान लो कि यहाँ पे तो x की x वाला एक ही टर्म है, बराबर, तो उसको आप कॉमन निकालो। So this is our first step. Okay, तो फर्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, तो जो भी कुछ कॉम्प्लिकेटेड टर्म है उसमें से x की कोई बड़ी पावर कॉमन निकालो। मान लो कि यहाँ पे ऐसा होता कि one minus x square minus x is to four, मतलब कि x वाले दो टर्म है, उसमें से x की बड़ी पावर कौन है, तो x is to four, तो उसको कॉमन निकाल लो। बस ये है मेरा फर्स्ट टर्म। बाद में नेक्स्ट आगे क्या करना है वो हम डायरेक्टली क्वेश्चंस में देखते हैं। ओके, सो आइए फर्स्ट क्वेश्चन इसका सॉल्व करते हैं। ओके, तो ऊपर तो अभी हमें सब एज इट इज रखना है, x is to seven. नीचे क्या दिख रहा है आपको, वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये पावर फाइव को अभी भूल जाओ। तो वन माइनस एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर मुझे कॉमन निकालना है। ओके, तो मैंने कॉमन निकाला, तो वन में से मैं एक्स स्क्वायर कॉमन निकालता हूँ तो क्या बचेगा, x is to minus two बचेगा, यस और no, yes. Then minus x square में से एक्स स्क्वायर कॉमन निकालो तो वन, और पूरे की कितनी पावर है, फाइव।
ओके, अब नीचे क्या होगा तो एक्स स्क्वायर की भी फाइव पावर होगी एज वेल एज इस ब्रैकेट की भी फाइव पावर होगी सेपरेट, बराबर। ओके, तो चलो ये काम करते हैं। तो एक्स इज टू सेवन और नीचे क्या होगा two into five that is x is to ten और इंटू यहाँ पे क्या है x is to minus two minus one और उसकी भी five power and then d x. चलो अब x is to seven upon x is to ten ये क्या होगा तो ये ऊपर होगा x is to minus three. Okay, और नीचे क्या बचा x is to minus two minus one की फाइव पावर। ओके, अब जो नेक्स्ट स्टेप जो हम करने वाले हैं वो हमें इस फॉर्मेट के सारे क्वेश्चन में करना है। जो अभी मतलब कि मैंने कॉमन निकाला, कॉमन निकालने के बाद दोनों को पावर मैंने सेपरेट कर दी, वो भी हमें हर एक क्वेश्चन में करना होगा। देन ये मुझे इस तरीके का एक सिंप्लीफाइड टर्म मिला। तो अब मुझे क्या करना है, तो ये जो नीचे जो मेरा कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म है ना उसको मुझे टी सपोज करना है। ये फाइव मतलब कि उसकी पावर को इग्नोर करके जो भी कुछ बचता है ब्रैकेट में, मतलब कि ब्रैकेट के अंदर जो भी कोई टर्म है उसको मुझे टी सपोज करना है। ओके, और बाद में दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करना है। ओके, सो ध्यान से देखना आप ये वाला स्टेप। तो let x raise to minus two minus one is equal to t. Okay, चलो इसको डिफ्रेंशिएट करो तो उसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, माइनस टू आगे x is to minus three. Okay, x is to minus three then d x is equal to d t. Clear है चीज़? ओके, अब मुझे न्यूमरेटर में क्या चाहिए ध्यान से देखो, तो x is to minus three d x, तो ये माइनस टू कहाँ पे जाएगा डी टी के नीचे। So what is remaining x is to minus three d x is equal to minus d t upon two, बराबर। ओके, तो अब ये सारी चीज़ों को हम वापस इस पर्टिकुलर स्टेप में पुट करते हैं। Okay, so in numerator what we get, we get minus d t upon two. Okay, so minus d t upon two मैंने रख दिया। अब डिनोमिनेटर में आपको क्या दिख रहा है, सो ये क्या है एक्चुअली टी, सो टी की फाइव पावर होगी। So one upon t raise to five ना, उसको अगर मुझे न्यूमरेटर में लिखना है so how how I will write t raise to minus five and then d t, बराबर। अब इसको तो इंटीग्रेट करना एकदम आसान है, तो ये क्या होगा t raise to minus five plus one upon minus five plus one then plus c. चलो ये minus minus cancel, four two eight, so one upon eight और टी की माइनस फोर पावर, तो टी की माइनस फोर पावर को मुझे नीचे लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा टी रेस टू फोर, लेकिन टी एक्चुअली क्या है, तो टी एक्चुअली है x raise to minus two minus one then plus c. अब मुझे क्या करना है, तो एक चीज़ याद रखना कि मेरा जो फाइनल आंसर होगा ना उसमें एक्स की सारी पावर को मुझे पॉजिटिव रखनी है। तो मैं क्या करता हूँ, एक सिंपल चीज़ करता हूँ, ध्यान से देखो, x raise to minus two है ना, उसको मैं वन अपॉन एक्स को लिख सकता हूँ, यस, देन प्लस सी। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर आपको क्या मिलेगा, one minus x square upon x square कहाँ पर जाएगा, ऊपर, then plus c. So this is our final answer. है एकदम मस्त क्वेश्चन। ओके, तो ये दो बेसिक क्वेश्चन अभी हम सॉल्व करने वाले हैं। देन हम देखेंगे J double E mains previous year में कैसे कैसे क्वेश्चंस इसमें आए हैं। ओके, तो देखो सबसे पहले क्या करना होगा, तो जो भी कुछ कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म होगा उसमें से हमें एक्स की बिगेस्ट पावर को कॉमन निकालना होगा। कॉमन निकालने के बाद ऐसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना होगा। तो ये जो सिंप्लीफाइड टर्म है ना, उसमें जो नीचे कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म जो बचा उसको मुझे टी सपोज करना है, ignoring the power, ignoring the power जो भी कुछ दिख रहा है उसको मुझे टी सपोज करो, दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करो तो आपको ऑटोमेटिकली न्यूमरेटर मिल जाएगा, आपको ऑटोमेटिकली न्यूमरेटर मिल जाएगा, बराबर। हर एक क्वेश्चन में ऐसा होने वाला है। ओके, और लास्ट स्टेप में आंसर लिखने के टाइम पे मुझे क्या सोचना होगा कि मेरी जो एक्स की पावर होगी, बराबर, क्योंकि मैंने एक्स की नेगेटिव पावर को टी सपोज किया होगा हर एक क्वेश्चन में, आप देखना। तो जब भी मुझे फाइनल आंसर लिखना है तो उस टाइम पे एक्स की नेगेटिव पावर्स को पॉजिटिव बना देनी है। Okay, so this is our final answer. Okay, चलो now moving to our next question. यहाँ पे भी आपको न्यूमरेटर में एक सिंपल सा टर्म दिख रहा है और डिनोमिनेटर में आपको कोई कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म और उसकी कोई फ्रैक्शन पावर दिख रही है, बराबर। तो नीचे जो भी कुछ कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म है उसमें से x की बिगेस्ट पावर को कॉमन निकालना है। तो यहाँ पे x की बिगेस्ट पावर कौन है, x is to four. Okay, so take it common. So question में क्या बचा अब, x अपॉन, नीचे ध्यान से देखो, if I am getting common x is to four, so what is remaining in place of one, x is to minus four is remaining, then minus one, और पूरे की क्या पावर है, three by two, then d x. Okay, चलो अब this term into this term और पूरे की थ्री बाई टू पावर है, तो दोनों पावर को हम सेपरेट कर सकते हैं। तो चेक करो x is to four की three by two power, x is to four की थ्री बाई टू पावर क्या होती है, ये टू इंटू टू हो गया और थ्री टू ज़ा सिक्स, मतलब एक्स इज टू सिक्स बचा नीचे। ओके, और x is to minus four minus one की क्या पावर होगी, three by two and then d x. अब चेक करो x upon x is to six क्या होगा, तो न्यूमरेटर में होगा x is to minus five. Okay, so यहाँ पे होगा x is to minus five, तो नीचे क्या बचा, x is to minus four minus one की power three by two d x. Okay, मतलब ये हमारा सिंप्लीफाइड टर्म हो गया। अब मुझे क्या करना है, तो इग्नोरिंग द पावर, जो अंदर है टर्म उसको मुझे टी सपोज करना है, बराबर। तो let x is to minus four minus one is equal to t, दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करो तो ये minus four x is to minus five d x is equal to d t, बराबर। अब न्यूमरेटर में देखो तो ये मेरा सेट हो गया, तो माइनस फोर को नीचे ले जाएंगे, बराबर, तो माइनस फोर डी टी के नीचे आ गया, so minus d t upon four. अब ये सारी चीज़ों को हम यहाँ पे पुट करते हैं, बराबर। तो न्यूमरेटर क्या है मेरा, minus d t upon four, और नीचे क्या होगा, तो नीचे होगा one upon t raise to three by two, उसको ऊपर लिखेंगे तो t raise to minus three by two होगा एंड then d t. तो अब minus one by four as it is into t raise to minus three by two का इंटीग्रेशन क्या होगा, तो minus three by two plus one upon minus three by two plus one. Okay, now minus three by two plus one क्या होता है, minus one by two, so t raise to minus one by two upon minus one by two plus c, बराबर। चलो अब ये दोनों प्लस हो गया, बराबर। ये one by four upon one by two that is one by two, so one by two यहाँ पे आएगा और t raise to minus one half को नहीं मैं नीचे लिखूंगा तो t raise to one half होगा एंड टी खुद क्या है तो x raise to minus four minus one की one half power plus c. Okay, अब एक काम करो, x raise to minus four को पॉजिटिव बनाओ, मतलब कि one upon x raise to four लिखो। ओके, सो ये लास्ट काम आपको खुद से करना है, मतलब कि आपको पूरा समझ में आ गया कि ये स्टेप्स कैसे हैं और इसको सॉल्व कैसे करते हैं, बराबर। ओके, सो वीडियो पॉज करके ये दोनों क्वेश्चंस नोट डाउन कर लो and then we will move towards our remaining questions. Okay student, so, uh, our next question. Okay, अब यहाँ पे आपको क्या गिवन है, uh, एक सेकंड, यहाँ पे INTEGRATION लिखना रह गया। ओके चलो, इफ INTEGRATION ऑफ, देखो न्यूमरेटर में आपको कोई पॉलिनोमियल दिख रहा है और नीचे भी आपको एक पॉलिनोमियल दिख रहा है, लेकिन नीचे का जो पॉलिनोमियल है ना उसकी कोई ना कोई पावर है, बराबर। और ये एकदम से कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म है, जो ऊपर है x cube minus eight that is एक सिंपलेस्ट टर्म। ओके, मतलब कि ये फॉर्मेट का ही क्वेश्चन है, बराबर। चलो अब इसका आंसर अगर इस टाइप का है तो यहाँ पे जो k है ना उसकी वैल्यू क्या होगी, that we have to find, बराबर। तो सबसे पहले हम जो ही हमारा स्टेप है वो करते हैं, बराबर। तो क्या गिवन है हमें क्वेश्चन में, तो x cube minus eight whole divide by x cube और under root of x is to four minus x cube plus two d x, बराबर। ओके, अब हमारा रूल क्या है, तो जो भी कोई कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म है उसमें से x की सबसे बिगेस्ट पावर हमें कॉमन निकालनी है, बराबर। तो यहाँ पे ऊपर एज इट इज, नीचे भी एज इट इज, बट ये अंडर रूट को मैं लिख सकता हूँ वन बाई टू पावर, बराबर। तो चलो one by two power, okay, लेकिन इसमें से बिगेस्ट पावर कौन सी है, एक्स इज टू फोर, तो उसको कॉमन निकालो तो यहाँ पे क्या बचा वन, देन यहाँ पे बचेगा x is to minus one plus यहाँ पे बचेगा two x is to minus four, बराबर, और पूरे की one by two power d x, clear. Okay चलो अब ऊपर है एक्स क्यूब माइनस एट, नीचे है ऑलरेडी एक एक्स क्यूब, लेकिन एक्स इज टू फोर की one by two power that becomes x square. Okay, और यहाँ पे क्या बचा वन माइनस एक्स की minus one power plus two x is to minus four की one half and then d x, clear. चलो ये होगा x is to five. Okay, अब ये एक थोड़ा सा नया स्टेप है, ये जो एक्स इज टू फाइव है ना इसको हम कहाँ पे सेट करेंगे, इसके नीचे सेट करेंगे, मतलब कि x cube upon x is to five minus eight upon x is to five, बराबर। इस तरीके से हम नेक्स्ट क्वेश्चन को, नेक्स्ट स्टेप को सॉल्व करेंगे, बराबर। तो देखो यहाँ पे x cube upon x is to five that becomes x is to minus two minus eight into x is to minus five. तो ये आ गया इसका, ये सर्कल किया हुआ जो टर्म है उसका सॉल्यूशन, बराबर। अब नीचे क्या मिलने वाला है आपको, one minus x is to minus one plus two x is to minus four d x, okay, और उसकी कितनी पावर वन बाई टू। अब मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या है, तो मुझे किसको टी सपोज करना है, तो इग्नोरिंग द पावर जो भी कुछ इनसाइड द ब्रैकेट है उसको मुझे टी सपोज करना है। Okay, so let One minus x is to minus one plus two x is to minus four plus two x is to minus four is equal to t है सिंपल थिंग। चलो दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करो तो वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो, ओके ये माइनस एज इट इज और माइनस वन आगे आएगा, एक्चुअली यहाँ पे minus one by x square होगा, बराबर। So plus x is to minus two होगा, ओके अब ये होगा minus eight x is to minus three, बराबर, then d x is equal to d t. Clear? Okay अब यही टर्म, एक सेकंड, यहाँ पे माइनस फाइव होगा ना, यहाँ पे माइनस फाइव होगा, minus four minus one is minus five. अब यही टर्म आपको कॉपी न्यूमरेटर में दिख रहा है कि नहीं? यस दिख रहा है, बराबर। So in place of numerator we will write simple d t. Okay so my question becomes d t, बराबर। अपॉन नीचे क्या होगा, t raise to one half, t raise to one half को अगर मैं ऊपर लिखूं तो t raise to minus one half होगा, और t raise to minus one half का INTEGRATION क्या होगा, t raise to minus one half plus one upon one half, upon one half को मैं ऊपर लिखूं तो टू होगा एंड देन प्लस सी, बराबर। चलो अब ये two as it is, okay अब ये टी है, टी खुद क्या था मेरा, टी खुद था ये वाला टर्म। सो एक्चुअली टी की वन हाफ पावर है ना, तो मैं इसको अंडर रूट में लिखता हूँ और in place of t I will write one minus. Okay अब ये x is to minus one है, उसको मैंने कैसे लिखना सिखाया था, पॉजिटिव पावर के फॉर्म में। ओके और प्लस यहाँ पे क्या होगा, two upon x is to four then plus c. लेकिन ध्यान से देखो ये आंसर, ये आंसर से अभी मैच नहीं हो रहा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे x ऊपर है और यहाँ पे x नीचे है, तो मुझे क्या करना होगा, सिंपली यहाँ पे एलसीएम लेना होगा, बराबर। तो ध्यान से देखो टू अंडर रूट ऑफ, यहाँ पे एलसीएम क्या आएगा, x is to four, तो वन, वन किससे मल्टीप्लाई होगा, x is to four से माइनस, यहाँ पे क्या होगा, एक्स इज टू थ्री होगा। ओके और यहाँ पे सिंपल टू होगा और नीचे आएगा x is to four then plus c. Okay अब x is to four actually under root के अंदर है, तो मुझे उसको अंडर रूट के बाहर लिखना है, तो मैं कैसे लिखूंगा, एक्स स्क्वायर। ओके अब इस आंसर को हमारे आर एच एस से कंपेयर करो, so you will find k is equal to two, बराबर। So option number B is my final answer. Okay so I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इस फॉर्मेट के हर एक क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। Okay so pause the video and note it down. Okay students, so now moving to our next question. Uh, this question was asked in JEE Mains 2019. Okay, so what does the question says? If integration of dx upon x cube into 1 plus x into 6 की 2 by 3 power is equal to x into fx into 1 plus x into 6 की 1 by 3 power plus c, then fx is equal to dash. Okay, तो यहाँ पे हमें गिवन क्या है, तो हमें ये गिवन है कि एक फंक्शन है जिसका integration is of this type. Okay, तो इसके आंसर को इससे मैच करके हमें एफ एक्स फाइंड करना है। तो ये INTEGRATION किस फॉर्मेट का है, तो देखो यहाँ पे आपको x is to three को ऊपर अगर आप शिफ्ट करते हो तो क्या मिलेगा आपको x is to minus three, that is one of the simplest form. और नीचे आपको कोई एक कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म है और जिसकी आपको फ्रैक्शन पावर गिवन है, मतलब ब्रैकेट की कोई पावर गिवन है।
राइट। मतलब पोलिनोमियल पोलिनोमियल है सब कुछ, ओके, जिसमें आपको एक पावर की, एक ब्रैकेट की कोई आपको कॉम्प्लिकेटेड से पावर गिवन है, two by three fraction power है। ओके, सो ये क्वेश्चन अपना इस फॉर्मेट का है, ऐसा समझते हैं, बराबर। ओके, चलो अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, तो एज यूजुअल हमारी जो मेथड है उससे ही स्टार्ट करते हैं। Okay, so integration of d x, हमारा काम क्या है, तो ये जो कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म है ना उसमें से एक्स की सबसे बिगेस्ट पावर को कॉमन निकालो। तो यहाँ पे एक ही पावर है ना, एक्स इज टू सिक्स, उसको कॉमन निकालो। सो वन की प्लेस में क्या बचा, x is to minus six and then plus one, okay, और पूरे की T two by three power, clear. चलो अब ध्यान से देखो तो एक्स क्यूब तो है ही, बराबर। अब एक्स इज टू सिक्स की two by three power, that is basically x is to four, और मतलब कि बाहर क्या आएगा x is to four, and what is remaining x is to minus six plus one की टू बाई थ्री पावर। चलो अब ये क्या है, एक्स इज टू सेवन, लेकिन डिनोमिनेटर में है तो ऊपर जाएगा तो क्या होगा x is to minus seven, और नीचे क्या होगा x is to minus six plus one की two by three power d x. Okay, मतलब कि ये मेरा सिंप्लीफाइड टर्म आया, एकदम सिंपलेस्ट टर्म आया। अब इसमें मुझे क्या करना है, तो इग्नोरिंग द पावर, ये जो ब्रैकेट के इनसाइड में है उसको टी सपोज करो। Okay, so let x is to minus six plus one is equal to t. चलो दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करो तो minus six x is to minus seven then d x is equal to d t. Okay, चलो आ, मतलब कि यहाँ पे रिक्वायरमेंट किसकी है न्यूमरेटर में, तो सिर्फ इस टर्म की। तो माइनस सिक्स को हम कहाँ पे ले जाएंगे, डी टी के नीचे, तो हमें मिलेगा minus d t upon six. Okay, अब इन दोनों टर्म्स को हम हमारे इस क्वेश्चन में पुट करते हैं, बराबर। तो न्यूमरेटर में आपको क्या दिख रहा है, तो न्यूमरेटर में आपको दिख रहा है minus d t upon six. Okay, so minus one by six and then d t. Okay okay, अब यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, तो वन अपॉन टी की टू बाई थ्री पावर, तो उसको मैं ऊपर लिखूँ तो क्या होगा two raise to minus two by three. चलो अब minus one by six as it is, अब इसका INTEGRATION क्या होगा, तो one by three upon one by three is basically into three and then plus c, so it three two ज़ा सिक्स, मतलब कि माइनस वन बाई टू और टी की वन बाई थ्री पावर। चलो टी खुद क्या है लेकिन x is to minus six plus one, so x is to minus six plus one की कौन सी पावर है यहाँ पे one by three plus c. Actually ये मेरा आंसर है, लेकिन अगर इस आंसर को हम ये आर एच एस से कंपेयर करेंगे तो हमें ये समझ में आएगा कि यहाँ पे एक्स की हमें पॉजिटिव पावर लिखनी है, जो मैंने आपको ऑलरेडी पहले समझा है कि आपको इस फॉर्मेट का जो आंसर है वो एक्स की पॉजिटिव पावर के साथ में लिखना है, बराबर। सो यहाँ पे होगा माइनस वन बाई टू। चलो वन अपॉन ये क्या होगा actually one upon x is to six, okay, and then plus और पूरे की one by three power and then plus c. चलो ये माइनस वन बाई टू, अब इसको मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई करो, बराबर, और पूरे की x is to six power और वन बाई थ्री प्लस सी। लेकिन मेरे आर एच एस में मुझे यही टर्म चाहिए सिर्फ, मतलब कि इन दोनों की वन बाई थ्री पावर को मुझे सेपरेट करनी होगी। ओके, सो यहाँ से वन बाई टू, अब यहाँ से one plus x is to six की one by three power upon क्या होगा, तो अपॉन होगा एक्स इज टू सिक्स की one by three power, that is x square and then plus c. Okay, अब ध्यान से देखो आप, यह हमारे आंसर को आर एच एस से कंपेयर करो, बराबर, तो मुझे यहाँ से एफ एक्स क्या दिख रहा है, so actually my f x is one upon x square, एक मिनट एक मिनट, एक काम करो, अब हम एक काम करते हैं कि यहाँ से एक के बाद एक सारे ऑप्शंस को यहाँ पे रखते हैं, तो मुझे ये आंसर मिलता है कि नहीं, ये तो है ही हमारे पास, बराबर, ये तो है ही, बराबर। तो एक काम करते हैं, आ, मतलब देखो आगे माइनस साइन आ रही है तो ये प्लस वाले तो दो आंसर निकल गए, ये तो निकल गया, बराबर। अब इन तीनों को हम एक के बाद एक एफ एक्स के प्लेस में रखते हैं और उसको एक्स के साथ में मल्टीप्लाई करते हैं, तो क्या ये टर्म आ रहा है कि नहीं, that we are going to check. तो सबसे पहले ऑप्शन नंबर बी ले लो, तो अब यहाँ पे रखते हैं, तो यहाँ पे एक एक्स तो है ही, ओके, उसके साथ में मैं क्या मल्टीप्लाई करने वाला हूँ, तो minus one upon six x cube. तो ये क्या हो रहा है, तो this is actually minus one upon six x square, minus one upon six x square. चलो ये तो आ नहीं रहा, मतलब कि option number B is also incorrect. चलो ऑप्शन नंबर सी को यहाँ पे रखो, तो x into f x, f x is what, minus one upon two x cube, so this is actually minus one upon two x square. अब ये आ रहा है, यस ये आ रहा है, देखो यहाँ पे, बराबर। Okay, so option number C is my final answer, और स्क्वायर तो होगा इनकरेक्ट। तो इस तरीके से हमें लास्ट में सोचना होगा कि अगर मैं इनमें से किस चीज़ को एफ एक्स सपोज करके यहाँ पे रखूँ और उसको एक्स के साथ में मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे minus one upon two x square मिला, बराबर। ये तो एज इट इज़ ही है। ओके, सो इस वे में हमें ये क्वेश्चन सॉल्व करना होगा और ये जो क्वेश्चन है वो जे डबल ई मेंस 2019 में आया था। Okay, so pause the video and note it down. Okay student, so our next same question of same format. Okay, ये जो क्वेश्चन है वो जे डबल ई मेंस 2019 में पूछा गया था। ओके, सो चलो क्या कर रहे हैं, आपको एक सिंपल सा टर्म ऊपर दे रखा है और नीचे एक कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म जिसकी आपको कोई, अ, पावर गिवन है, इंटीजर पावर गिवन है, बराबर। तो अगेन सेम टाइप कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको x की सबसे बिगेस्ट पावर कौन दिख रही है चेक करो। चलो तो आपको दिखेगी x is to four. So इस पर्टिकुलर ब्रैकेट में से आपको x is to four common निकालना होगा। ओके चलो तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। तो ऊपर तो हमें फर्स्ट स्टेप में एज इट इज ही रखना है। ओके चलो अब नीचे क्या होगा, चलो मेरे साथ में सॉल्व करो। ओके मेरे साथ साथ ही सॉल्व करो। ओके अब अगर आप x is to four को कॉमन निकालते हो तो अंदर क्या बचेगा, टू प्लस यहाँ पे बचेगा three x is to minus two plus x is to minus four. Okay और पूरे की फोर पावर, बराबर, एंड देन डी एक्स। चलो अब ध्यान से देखो, ऊपर तो अभी भी हम एज इट इज ही रखते हैं two x is to eleven, लेकिन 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 ये एक्स इज टू फोर की फोर पावर होगी, मतलब कि x is to sixteen power होगी। ओके और ब्रैकेट में क्या बचा, two plus three x is to minus two plus x is to minus four की four power and then d x. Okay अब एक्स इज टू सिक्सटीन का हम क्या करेंगे, तो हम इसके साथ में मर्ज कर देंगे, इसके साथ में मर्ज कर दो, मतलब प्लस से दोनों को सेपरेट दे दो, बराबर। तो ऊपर क्या बचेगा, तो ऊपर थ्री और x is to thirteen minus sixteen that is minus three plus two x is to minus five. Okay चलो, और नीचे क्या होगा? Two plus three x is to minus two plus x is to minus four और उसकी होगी four power and then d x, बराबर। चलो अब एक काम करते हैं, अब ये मेरा सिंप्लीफाइड टर्म आ गया है, तो हम क्या करेंगे, तो इस अंदर वाली चीज़ को ब्रैकेट के अंदर जो टर्म है उसको टी सपोज करेंगे। Okay, so let two plus three x is to minus two plus x is to minus four is equal to t. चलो दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करो, तो टू का डिफ्रेंशिएशन होगा जीरो, इसका डिफ्रेंशिएशन होगा minus six x is to minus three and then minus four x is to minus five, okay, and then d x is equal to d t. Okay, अब देखो ध्यान से, अब मैं एक काम करता हूँ, इन दोनों में से मैं माइनस टू को कॉमन निकालता हूँ, बराबर। तो यहाँ पे क्या बचेगा, three x is to minus three plus two x is to minus five and then d x is equal to t. अब न्यूमरेटर में रिक्वायरमेंट किसकी नहीं है, माइनस टू की, तो माइनस टू को हम ले जाएंगे राइट हैंड साइड में, सो यहाँ पे बचेगा minus d t and upon two. अब इस सारी चीज़ों को हम यहाँ पे पुट करते हैं वापस। ओके, तो न्यूमरेटर क्या होगा, numerator will be minus d t upon two, बराबर, minus d t upon two. Okay, और नीचे क्या होता है, तो नीचे होता one upon t raise to four, so उसको ऊपर लिखे तो t raise to minus four, तो ये minus one of as it is, और t raise to minus four का इंडिकेशन होगा t raise to minus four plus one upon minus four plus one and then plus c, minus minus cancel, so basically बचा क्या, वन अपॉन सिक्स, और t raise to minus three उसको मैं नीचे लिखूँ तो टी रेस टू थ्री होगा, and t is actually what, तो t is actually one plus three x is to minus two plus x is to minus four की पावर कितनी होगी, आ, इसकी पावर होगी three and then plus c. है एक सिंपल चीज, बराबर। चलो अब मुझे सारे आंसर्स देखो, तो यहाँ पे x की पॉजिटिव पावर के साथ में ही लिखना है, बराबर। चलो तो नीचे क्या करेंगे, तो वन अपॉन देखो यहाँ पे टू प्लस इसको कैसे लिखूं मैं, थ्री अपॉन एक्स स्क्वायर, और इसको हम लिखेंगे one upon x is to four, okay बराबर, और ये पूरे की वन बाई थ्री पावर, बराबर, पूरे की वन बाई थ्री पावर ऐसे भी लिख सकते हो, ओके। चलो ये one by six as it is, ऊपर वन की पावर थ्री होगी वन, और नीचे एलसीएम क्या आएगा मेरा एक्स इज टू फोर, तो यहाँ पे होगा two x is to four plus यहाँ पे होगा थ्री एक्स स्क्वायर और यहाँ पे होगा प्लस वन, राइट है, और होल डिवाइड बाय क्या होगा एक्स इज टू फोर, और उस होल डिवाइड की पावर होगी three and then plus c then plus c, clear. चलो अब ये जो एक्स इज टू फोर की three power that is basically x is to twelve, उसको हम क्या पे रखेंगे एकदम ऊपर, बराबर, तो वन बाई सिक्स इंटू यहाँ ये क्या होगा एक्स इज टू ट्वेल्व और नीचे two x is to four plus three x square plus one की क्या पावर है three and then plus c. चलो तो हमारा कौन सा आंसर यहाँ पे मैच हो रहा है, तो I think option number A is the correct answer. नहीं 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 नहीं, ऑप्शन नंबर एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे क्यूब लिख लेते हैं तो ये आंसर हमारा परफेक्ट होगा। Okay, so option number A is the final answer. यहाँ पे क्यूब था, ओके, अगर नहीं होता तो हम नन टिक करते, लेकिन यहाँ पे था, बराबर, मैं लिखना भूल गया था। ओके, सो इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, बराबर। चेक करते हैं फिर से, यहाँ पे वन की पावर थ्री वन और इसकी पावर क्यूब, बराबर। चलो यहाँ पे एलसीएम क्या है, एक्स इज टू फोर, तो एक्स इज टू फोर की three power is basically x is to twelve, वो ऊपर जाएगा, ओके, और ये वन बाई सिक्स की x is to twelve power और पूरे की three power. So pause the video and note it down. Okay student, so our next question, ये क्वेश्चन भी जे डबल ई मेंस 2019 में आया था। अगेन थर्ड टाइम ये क्वेश्चन आया एक ही ईयर में, मतलब कि अलग अलग शिफ्ट में आया होगा। Okay, again of same format. देखो यहाँ पे आपको एक सिंपल सा टर्म गिवन है ऊपर न्यूमरेटर में, और नीचे आपको कोई ब्रैकेट की कोई इंटीजर पावर गिवन है, तो यही फॉर्मेट हुआ। चलो ओके, मतलब कि ये जो INTEGRATION है इसका जो आंसर होगा that is equal to f x, as well as हमें एक चीज़ भी गिवन है कि f of zero is equal to zero, then we have to find f of one. मतलब कि इसको और इसको यूज करने के लिए हम, हमें क्या चाहिए, एफ ऑफ वन हम कैसे फाइंड करेंगे, तो वन को कहाँ पे रखेंगे, एफ एक्स में एक्स की जगह पे, मतलब कि हमारे पास एफ एक्स होना चाहिए। तो एफ एक्स क्या है, तो f x is actually integration of this, मतलब कि हमें इसका INTEGRATION करके जो भी कुछ आंसर मिलेगा that answer is actually f x, बराबर। देन एक्स में हम रखेंगे वन, तो मुझे अपना आंसर मिल जाएगा। ओके, तो हमें सॉल्व करना होगा हमारा INTEGRATION एफ एक्स। चलो तो हमें ऊपर क्या गिवन है, five x is to eight plus seven x is to seven six, बराबर। चलो मेरे साथ साथ में ही आप सॉल्व करो क्वेश्चन। अब नीचे आपको बड़ी पावर कौन सी दिख रही है, सेवन, तो एक्स इज टू सेवन को आप निकालो कॉमन, तो यहाँ से क्या बचा, यहाँ से बचा x is to minus five plus यहाँ से x is to minus seven plus two बचा सिर्फ, ओके, और पूरे की कौन सी पावर है, two, and then d x. Okay चलो अब again numerator as it is. Okay, अब नीचे चेक करो तो एक्स इज टू सेवन की टू पावर होगी, मतलब कि एक्स इज टू फोर्टीन होगा। So what is remaining inside the bracket, x is to minus five plus x is to minus seven plus two और पूरे का होगा स्क्वायर। ओके, अब यहाँ पे क्या करेंगे, तो इनको मर्ज करेंगे, मतलब कि this upon this plus this upon this. Okay, तो यहाँ पे क्या होगा, ऊपर five x is to minus six होगा plus seven x is to minus eight होगा, और नीचे क्या बचा, x is to minus five plus x is to minus seven plus two की power two and then d x, बराबर। अब हमें क्या करना है, तो इस अंदर वाले टर्म को सपोज करना है t. Okay, so let x is to minus five plus x is to minus seven plus two is equal to t. चलो दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करो, तो minus five x is to minus six minus seven x is to minus eight, okay, and then d x is equal to d t. Clear है चीज़? ओके, अब मैं एक काम करता हूँ, ऊपर से माइनस को कॉमन निकलता हूँ तो ही मुझे ये न्यूमरेटर मिलेगा। ओके, सो यहाँ से माइनस कॉमन निकलने के बाद उस माइनस को मैं अगर राइट हैंड साइड में ट्रांसफर करता हूँ तो ये माइनस डी टी हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या बचा, बराबर। कॉमन निकालने के बाद यहाँ पे क्या बचा, तो यहाँ पे बचा five x is to minus six और बीच में होगा प्लस, क्योंकि मैंने माइनस को कॉमन निकाला है, बराबर। सो यहाँ पे होगा plus seven x is to minus eight, okay, and then d x is equal to minus of d t. Done, okay. चलो, मतलब कि मेरा जो न्यूमरेटर है वो क्या होगा, that is actually minus of d t, okay. So f x is equal to minus of integration and then d t, okay. और यहाँ पे क्या होगा, तो वन अपॉन ये टी है, so one upon t square, one upon t square को अगर मुझे ऊपर लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा, t raise to minus two. चलो अब इसको इंटीग्रेट करो, तो t raise to minus two का इंटीग्रेशन क्या होगा, t raise to minus one upon minus one plus c. चलो अब ध्यान से देखो तो माइनस माइनस कैंसिल, सो सिर्फ क्या बचा, t raise to minus one. T raise to minus one is basically one upon t, and t खुद क्या है, तो टी खुद है x is to minus five plus x is to minus seven and then plus two and then plus c. चलो अब मुझे जो आंसर है वो एक्चुअली हमारे रूल के अकॉर्डिंग प्लस पावर के साथ में ही लिखना होगा, बराबर। तो चलो उसको प्लस पावर के साथ में कैसे लिखेंगे, तो ये होगा one upon x is to five plus ये होगा one upon x is to seven and then plus two and then plus c, okay. So my f x becomes, यहाँ पे, अ, एलसीएम क्या आएगा, एक्स इज टू सेवन, वो कहाँ पे जाएगा, ऊपर जाएगा डायरेक्टली, ओके। अब यहाँ पे होगा एक्स स्क्वायर, यहाँ पे होगा वन और यहाँ पे होगा two x is to seven and then plus c. तो ये आया मेरा एफ एक्स, बराबर, ओके। अब मुझे क्या करना होगा, तो इसका यूज करना होगा ना, f zero equal to zero, मतलब कि एफ जीरो का मतलब क्या होगा कि एक्स में, यहाँ पे हर एक एक्स में अगर मैं एक्स की जगह पे जीरो रखता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, zero, okay. So f zero left hand side में अगर मैं एक्स की जगह पे जीरो रखता हूँ तो मुझे क्या दिख रहा है, f of zero, but f of zero is actually equal to zero, so left hand side में जीरो होगा। अब ध्यान से देखो, हर एक एक्स की जगह पे आप जीरो रखो तो न्यूमरेटर में जीरो हो जाएगा, सो डायरेक्टली ये पूरी पार्टी तो हो गई zero, then zero plus c is actually zero, so मुझे यहाँ से सी इक्वल टू जीरो मिला, बराबर। So my new renovated f x is what, my new renovated f x is what, तो सी की जगह पर जीरो रख दो, बराबर। सो मुझे सिर्फ यही चीज मिली, okay. So my f x is, final f x is x is to seven upon x square plus one plus two x is to seven, clear ये चीज, ओके। अब मुझे क्या करना है, तो एफ ऑफ वन फाइंड करना है, मतलब थ्रू आउट एक्स की जगह पे आप वन रखो तो ऊपर वन होगा क्योंकि वन की power seven is one upon one plus one plus two, so two three four, that is one by four, okay. So my final answer is what, one by four, okay. है मस्त क्वेश्चन, एकदम मस्त फॉर्मेट है, ओके। अ, ये जो क्वेश्चन है वो जे डबल ई मेंस 2019 में आया था, ओके। सो आई होप आपको ये फॉर्मेट अच्छे से समझ में आया होगा, okay. So pause the video and note it down.
Okay students, so now moving to another important question. Uh, this question was asked in JEE Mains 2016. Okay, चलो तो अगेन सेम फॉर्मेट, ऊपर एक सिंपल से टर्म और नीचे एक कॉम्प्लिकेटेड टर्म की कोई पावर है, बराबर। ओके, तो मेरे साथ में ही ये क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करो, बराबर। सो, क्या होगा यहाँ पे, two x is to twelve plus five x is to nine as it is. नीचे एक्स की सबसे बिगेस्ट पावर क्या है, x is to five. Okay, so take it common. So x is to five को कॉमन निकालने के बाद यहाँ पे वन बचा, यहाँ पे बचेगा x is to minus two और यहाँ पे बचेगा x is to minus five. Okay, और पूरे की three power and then d x. Okay, so previous question जो किया ना उसके जैसा ही है कॉपी। सो यहाँ पे होगा five x is to nine और नीचे क्या होगा, तो एक्स इज टू फाइव की three power, that is x is to fifteen. Okay, और अंदर क्या बचा, one plus x is to minus two plus x is to minus five की three power and then d x. Okay, अब किसको मर्ज करेंगे, तो इनको मर्ज कर दो, बराबर। तो न्यूमरेटर में क्या बचेगा, two x is to minus three plus five x is to minus six. Okay, और नीचे क्या होगा, तो one plus x is to minus two plus x is to minus five का cube and then d x. Okay, अब नीचे वाले टर्म को हम सपोज करेंगे t. Okay, so let one plus x is to minus two plus x is to minus five is equal to t. Okay, now differentiate both the sides. So one का डिफरेंशिएशन होगा जीरो, इसका डिफरेंशिएशन होगा minus two x is to minus three and then minus five x is to minus five whole d x is equal to d t. Okay, अब देखो न्यूमरेटर में मुझे बीच में चाहिए प्लस साइन, सो मुझे यहाँ से माइनस कॉमन निकालना पड़ेगा और उस माइनस को हम राइट हैंड साइड में ट्रांसफर करेंगे। So what is remaining on left hand side, तो यहाँ पे बचेगा two x is to minus three plus five x is to minus three d x is equal to minus of d t. यहाँ से जो माइनस कॉमन निकाला था उसको हमने राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर दिया। ओके, सो अब इन सारी चीज़ों को यहाँ पे पुट करो। Okay, so my numerator becomes minus of d t. Okay, और यहाँ पे और क्या बचा था, वन अपॉन टी क्यूब ना, तो उसको ऊपर लिखना है तो कैसे लिखेंगे, t raise to minus three. Okay, so ये minus as it is. Okay, now integrate t raise to minus three, तो क्या होगा, t raise to minus three plus one minus two upon minus two plus c, ये माइनस और ये माइनस होगा प्लस और ये वन बाई टू, और t raise to minus two को कैसे लिखेंगे, one upon t square, but t is actually what, तो one plus x is to minus two plus x is to minus five की plus two power and then plus c. Okay, अब मुझे आंसर में चाहिए एक्स की सारी पॉजिटिव पावर्स, बराबर। सो यहाँ पे होगा वन अपॉन टू। चलो अब यहाँ पे, अ, one plus one upon x square होगा और यहाँ पे होगा one upon x is to five और पूरे की पावर टू।
अब चेक करो यहाँ पे एलसीएम क्या आएगा, एक्स इज टू फाइव, तो whole divide by x is to five होगा और उस एक्स इज टू फाइव की सेपरेट पावर करेंगे तो टू, मतलब कि एक्स इज टू टेन होगा, and that x is to ten will go on numerator. So my final answer is x is to ten ऊपर, नीचे ये टू। चलो यहाँ पे क्या होगा, x is to five plus x cube और प्लस वन, प्लस वन होगा, ओके, और पूरे क्या square and then plus c. So ये आया मेरा फाइनल आंसर। तो कौन से ऑप्शन में प्रेजेंट है ये, तो it is present in option number B. Okay, है simple question. Okay, so pause the video and note it down. Okay student, so our next question, ये जो क्वेश्चन है वो जे डबल ई मेंस 2015 में पूछा गया था। ओके, सो अभी तक हमने 2019 के क्वेश्चंस देखे। ओके, देन 2016 का देखा, उसमें भी एक क्वेश्चन था, देन अब 15 में भी एक क्वेश्चन आया था। ओके, चलो अब यहाँ पे आपको सिंपल एक टर्म गिवन है एक्स स्क्वायर, उसको ऊपर देखे तो वो होगा x is to minus two और नीचे है आपको कोई ब्रैकेट जिसकी आपको कोई फ्रैक्शन पावर दिख रही है। ओके, सो अगेन ये ही फॉर्मेट का ये क्वेश्चन है। चलो तो फटाफट सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, तो d x upon x square, चलो ब्रैकेट में बड़ी पावर क्या दिख रही है आपको, एक्स इज टू फोर, तो एक्स इज टू फोर को निकालो कॉमन, तो one plus x is to minus four, ये चीज़ बची और पूरे की पावर है थ्री बाई फोर। चलो अब डी एक्स, अब ये x, x square as it is, अब एक्स इज टू फोर की three by four power, that is basically x cube, तो एक्स क्यूब के यहाँ पे आएगा बाहर, तो अंदर क्या बचा one plus x is to minus four की थ्री बाई फोर पावर। चलो ये जो नीचे है ना, ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन क्या होगा, एक्स इज टू फाइव, इसको अगर हम ऊपर लिखे तो कैसे लिख सकते हैं, x is to minus five, और नीचे क्या बचा one plus x is to minus four की three by four power and then d x, बराबर। ओके चलो अब हम क्या करेंगे, तो इसको टी सपोज करेंगे। Okay so let one plus x is to four is equal to t. चलो इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, minus four x is to minus five d x is equal to d t. चलो माइनस फोर कहाँ पे जाएगा, इसके नीचे तो होगा minus d t by four. अब इन सारी चीज़ों को यहाँ पे वापस पुट करो तो my numerator becomes minus d t upon four. Okay so minus one upon four. चलो ये क्या होगा, one upon t raise to three by four, उसको ऊपर लिखे तो t raise to minus three by four and then d t. चलो ये minus one by four as it is. Okay now integrate t raise to minus three by four. So इसका आंसर क्या होगा, तो t raise to minus three by four plus one, मतलब कि one upon four and upon क्या होगा one upon four then plus c. अब ये वन अपॉन फोर और नीचे वाला one upon four will be cancel out. So ये माइनस एज इट इज और ये t raise to one by four बराबर, और टी खुद क्या है, तो टी खुद है one plus x is to minus four और उसकी one by four power then plus c. लेकिन मुझे आंसर में एक्स की कैसी पावर चाहिए, देखो तो हर एक जगह पे एक्स की पॉजिटिव पावर चाहिए, बराबर। सो वन प्लस इसको मैं कैसे लिखूँ, one upon x is to four और उसकी one by four power then plus c. चलो minus as it is cross multiply करो, so x is to four plus one upon x is to four और पूरे की one by four power plus c. चलो अब देखो कौन सा ऑप्शन आपको दिख रहा है, So I think it is option number I think I think I think it is option number एक मिनट, यहाँ पे माइनस होना चाहिए ना, हम्म यहाँ पे माइनस होना चाहिए तो ही मुझे आंसर मिलेगा, बराबर। तो ऑप्शन में थोड़ी गड़बड़ी होती है, ओके, बस तो ये आएगा मेरा answer option number C. Okay, so ये एक सिंपल क्वेश्चन था जो जे डबल ई मेंस 2015 में पूछा था। Okay, so pause the video and note it down. Okay student, so now moving to extra question, बराबर। चलो एकदम मस्त क्वेश्चन है। uh, क्या पूछा है यहाँ पे, हमें एक एफ एक्स गिवन है, that is x raise to two thousand nine upon one plus x square raise to thousand and six, and integration of this f x is equal to this type, then n upon m is actually what. ये एक्चुअली इंटीजर बेस्ड क्वेश्चन है, मतलब इसका जो आंसर आएगा वो कोई ना कोई इंटीजर ही होगा, यहाँ पे आपको ऑप्शंस अवेलेबल नहीं होंगे, बराबर। चलो, मतलब कि ये एफ एक्स जो हमें गिवन है उसको इंटीग्रेट करना है और उसके आंसर को इससे कंपेयर करना है, बराबर। चलो, तो ये हमारा इसी फॉर्मेट का तो क्वेश्चन है, ऊपर एक सिंपलेस्ट टर्म और नीचे एक कॉम्प्लिकेटेड टर्म की कोई पावर है। ओके, चलो तो देखते हैं। तो यहाँ पे क्या गिवन है, तो integration of f x d x is integration of x raise to two thousand and nine upon one plus x square की thousand and six power d x. चलो अब नीचे से कॉमन क्या निकलेगा, तो नीचे से कॉमन निकलेगा एक्स स्क्वायर, बराबर। तो एक्स स्क्वायर कॉमन निकालने के बाद यहाँ पे बचेगा x raise to minus two then plus one और पूरे की thousand and six power and then d x. Okay, चलो अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर की कौन सी पावर होगी, थाउजेंड एंड सिक्स, तो यहाँ पे x raise to two thousand nine और नीचे क्या होगा x raise to thousand and twelve, यहाँ पे होगा x raise to thousand and twelve, बराबर, and then x raise to minus two plus one और पूरे की thousand and six power and then d x. Okay, चलो अब इसको सॉर्ट आउट करो, तो यहाँ पे two thousand nine minus two thousand twelve होगा, बराबर। तो न्यूमरेटर में क्या बचा, x raise to minus three. Okay, अब नीचे क्या होगा, तो x raise to minus two plus one और उसकी पावर होगी thousand and six and then d x. Okay, चलो अब क्या करेंगे, तो इसको टी सपोज करते हैं। Okay, so let x raise to minus two plus one is equal to t, differentiate करो तो minus two x raise to minus three d x is equal to d t. Okay, minus two की रिक्वायरमेंट तो यहाँ पे नहीं है, तो यहाँ पे नीचे ले जाओ, बराबर। तो now my numerator becomes minus d t upon two. Okay, so minus one by two and then d t. तो यहाँ पे क्या होगा, तो वन अपॉन टी की थाउजेंड एंड सिक्स पावर ना, तो उसको ऊपर ले जाएंगे तो क्या होगा, t raise to minus thousand and six. चलो ये minus one by two as it is. Okay, अब इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, तो t raise to minus thousand and six plus one that is minus thousand and five upon minus thousand and five and then plus c. चलो ये माइनस माइनस तो होगा plus, but two into thousand and five becomes two thousand and ten. Okay, so one upon two thousand and ten. Okay, और ये है t raise to minus power, इसको नीचे रखे तो क्या होगा, Raise to thousand and five power, but t खुद क्या है, तो x raise to minus two plus one की पावर होगी plus thousand and five and then plus c. अभी जो x की नेगेटिव पावर है उसको हम पॉजिटिव के फॉर्म में लिखते हैं, बराबर। तो one upon two thousand and ten into one upon, चलो ये क्या होगा, वन अपॉन एक्स स्क्वायर, उसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो मुझे मिलेगा one plus x square divide by one plus divide by x square और पूरे की thousand and five power plus c, बराबर। ओके, अब देखो एक चीज ध्यान से, ये आंसर हमें चाहिए x square upon one plus x square के फॉर्म में, बराबर। तो सिंपल चीज़ है, ये एक्स स्क्वायर की मतलब कि दोनों को हम सेपरेट पावर करते हैं तो मुझे क्या मिलेगा, तो यहाँ पे अवेलेबल है 2010, बराबर। चलो अब वन अपॉन इसकी भी क्या होगी, वन प्लस एक्स स्क्वायर की होगी थाउजेंड एंड फाइव पावर, और नीचे क्या होगा, तो नीचे होगा एक्स स्क्वायर का थाउजेंड एंड फाइव पावर, मतलब कि x is to two thousand ten, वो किधर जाएगा, वो जाएगा ऊपर, मतलब एक्स की कितनी पावर होगी, thousand and ten power and then plus c. अब ये आंसर को इससे कंपेयर करो, लेकिन हमें क्या चाहिए actually x square upon one plus x square की होल पावर के फॉर्म में लिखना है, जो कि यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे दोनों की सेपरेट पावर है, तो मुझे ऊपर न्यूमरेटर में कुछ खेल करना होगा। तो कौन सा खेल करना होगा कि मुझे पूरे की कोई पावर मिले, तो ध्यान से देखो, मैं यहाँ पे इसको ऐसे लिखता हूँ x is to two thousand ten को मैं ऐसे लिखता हूँ एक्स स्क्वायर की थाउजेंड एंड फाइव पावर लिख सकता हूँ ना ऑब्वियसली। सो एक्स स्क्वायर की थाउजेंड एंड फाइव पावर और नीचे भी वन प्लस एक्स स्क्वायर की थाउजेंड एंड फाइव पावर है, बराबर। ओके, तो one upon two zero one zero और समथिंग अपॉन समथिंग की सेम पावर है तो उसको पूरे की थाउजेंड एंड फाइव पावर भी लिख सकते हैं कि नहीं। Okay, so x square upon one plus x square की thousand and five power then plus c. अब इस आंसर को हमारे आर एच एस से मैच करो तो एन की जगह पे क्या आएगा 2010। Okay, so n is equal to 2010 divide by m कर रहे हैं, एंड एम क्या है, तो m is actually thousand and five. Okay, okay, so इसको डिवाइड करो तो आपको मिलेगा two. So two is my final answer. And ये क्वेश्चन क्या था, एक कोई इंटीजर बेस्ड क्वेश्चन था और इंटीजर ही मुझे आंसर में मिला। ओके, सो ये एक अच्छा वाला क्वेश्चन था थोड़ा, जो आ सकता है इस तरीके का कोई क्वेश्चन, बराबर। ओके, सो वीडियो पॉज करके ये क्वेश्चन नोट डाउन कर लो। Okay student, so last question of this format and of this lecture. Okay, uh, ये जो क्वेश्चन है वो जे डबल ई मेंस 2020 में आया था, एकदम रिसेंट क्वेश्चन है। ओके, देखो, uh, यहाँ पे आपको एक ऊपर नीचे सिंपलेस्ट टर्म है साइन कॉस के फॉर्म में, और यहाँ पे देखो एक ब्रैकेट की कोई फ्रैक्शन पावर, तो अगेन इसी टाइप का ये क्वेश्चन है, बराबर। अगर इसका integration is of this type, यहाँ पे आपको one plus sine raise to six की वन अपॉन लैम्बडा पावर है, बराबर। तो हमें फाइंड क्या करना है, तो lambda into f of pi by three, मतलब कि मुझे सबसे पहले तो एफ एक्स फाइंड करना होगा। उस एफ एक्स में एक्स की जगह पे पाई बाई थ्री रखने पर मुझे क्या मिलेगा, f of pi by three, बराबर। और इसके साथ में मुझे लैम्बडा की मल्टीप्लाई करना है। चलो तो सबसे पहले हम इसी integration को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे आपको गिवन है कॉस एक्स बराबर और नीचे साइन क्यूब एक्स। चलो मतलब कि ये जो ब्रैकेट है ना उसमें आपको कौन सी पावर को कॉमन निकालना होगा, तो यार sine raise to six x को, तो यहाँ पे क्या होगा, तो sine raise to minus six x होगा कि नहीं, ओके देन प्लस वन और पूरे की two by three power and then d x. Clear. चलो अब ऊपर तो cos x as it is, नीचे साइन क्यूब एक्स, ओके, और साइन रेस टू सिक्स की two by three power, that is basically sine raise to four x, yes और no, yes, okay, then sine raise to six x plus one और पूरे की होगी two by three power and then d x, okay. चलो अब ध्यान से देखो, तो आपको ये नीचे साइन की सेवन पावर दिख रही है, उसको अगर मैं ऊपर शिफ्ट करूँ, so what I get, I get sine raise to minus seven x and into cos x, okay, and नीचे what is remaining, sine raise to minus six x plus one and whole raise to two by three d x, okay. Now what I have to do next, इसको टी सपोज करो, okay, so let sine raise to minus six x, okay, plus one is equal to t. Now differentiate both the sides, okay, तो ध्यान से डिफ्रेंशिएट करना है। यहाँ पे क्या होगा, minus six sine raise to minus seven x into sine x का differentiation, right, okay, chain rule, that is cos x d x is equal to d t, बराबर, ओके। चलो न्यूमिनेटर में आपको किसकी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तो माइनस सिक्स की, तो माइनस सिक्स को यहाँ पे राइट हैंड साइड में ट्रांसफर करो तो it becomes minus d t upon six, okay. अब इन सारी चीज़ों को यहाँ पे पुट करो, so my numerator becomes minus d t upon six, okay, और यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, वन अपॉन टी की टू बाई थ्री पावर, उसको ऊपर लिखो तो it becomes two raise to minus two by three, okay. Now integrate t raise to minus two by three, तो that becomes t raise to minus two by three plus one, that is one upon three upon one by three होगा into three, okay, then plus c, तो ये आएगा माइनस वन बाई टू और टी की one by three power, okay. Now t is actually what, तो t is sine raise to minus six plus one और पूरे की one by three power plus c, okay. अब मेरा आर एच एस है ना, आर एच एस देखो उसमें साइन की पॉजिटिव पावर है और यहाँ पे हमारे पास है साइन की नेगेटिव पावर, तो वन अपॉन करके पॉजिटिव बना दो, ओके। सो यहाँ पे होगा one upon sine raise to six x plus one और उसकी होगी one by three power and then plus c. अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, so we get one plus sine raise to six x upon sine raise to six x, बराबर, और उसकी one by three power then plus c. अब यहाँ पे आपको देखो, यहाँ पे आपको सिर्फ one plus sine raise to six की रिक्वायरमेंट है, ये जो नीचे साइन रेस टू सिक्स है ना उसको उसकी जरूरत नहीं है यहाँ पे, देखो राइट हैंड साइड में, बराबर। तो हम क्या करेंगे, ऊपर और नीचे की पावर को सेपरेट करेंगे। सो यहाँ पे मिलेगा मुझे one by two into one plus sine raise to six की one by three power upon sine raise to six की one by three power, that is sine square x and then plus c. तो अब इस चीज को हमारे आर एच एस से कंपेयर करो तो आपको एफ एक्स क्या मिलेगा, so you get f x is equal to ये this and this, okay. So minus one upon two into sine square x is our f x. Clear ये चीज, ओके।
तो directly on comparison we get lambda is equal to three. Check करो, यहाँ पे वन बाई लैम्बडा है और यहाँ पे है one by three. Okay, so on comparison we get lambda is equal to three. Okay, and f x is equal to this. Okay, now we have to find lambda into f of pi by three. तो सबसे पहले आपको f of pi by three find करना चाहिए। सो एक्स की जगह पे पुट करो पाई बाई थ्री, तो माइनस वन अपॉन टू। चलो साइन पाई बाई थ्री होता कितना है? So sine pi by three is actually root three by two, तो उसका स्क्वायर क्या होगा? उसका स्क्वायर होगा three by four. Okay, so ये बेसिकली आया minus one upon three by two, that becomes minus two by three. मतलब कि f of pi by three की वैल्यू मुझे मिली minus two by three. Okay, अब लैम्बडा से इसको मल्टीप्लाई करो, सो लैम्बडा आया मेरा three into f of pi by three की वैल्यू क्या आई माइनस टू बाई थ्री। ओके, ये दोनों cancel, so my final answer is minus two, that is option number C. है एकदम सिंपल सा क्वेश्चन। ओके, सो ये जो क्वेश्चन है वो 2020 जी मेंस में आया था। ओके, सो आई होप कि ये फॉर्मेट में से अब कोई भी क्वेश्चन आपको निकाल के दे दे, बराबर, आपके ईयर में। ओके, सो आप आसानी से इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, बराबर। इफ यू आर लकी तो आपके शिफ्ट में ये क्वेश्चन आ सकता है, बराबर। चलो, तो भगवान से प्रार्थना करके कि आपकी ही शिफ्ट में ये क्वेश्चन इस तरीके का आए। Okay, so pause the video and note it down.